अहम कही जाएगी और हर पहलू को अगर हम देखें तो सबसे बड़ी बात है कि नक्सल प्रभावित यह राज्य छत्तीसगढ़ है और जहां पर केंद्रीय गृह मंत्री के तौर पर पी chidambaram पहली बार यहां आ रहे हैं। समीक्षा बैठक होगी, नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में नक्सलियों से कैसे निपटा जाए, इस पर रणनीति बननी है। यूनिफाइड कमांड की बात की जा रही है, उस उसको किस प्रकार से अमली जामा पहनाया जाए और किस प्रकार से ये लागू किया जाए, इस पर भी चर्चा होगी। सबसे बड़ी बात है कि एटीएस का गठन कर दिया गया है, अब कमांडो बटालियन बना लिया गया है। अब उसके बाद इनको कैसे इस्तेमाल किया जाए और किस प्रकार से नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में इनका उपयोग किया जाएगा और नक्सलियों पर लगाम कसी जाएगी, इन तमाम विषयों पर चर्चा के लिए पी chidambaram आज शाम पहुंच रहे हैं और राजभवन में वे मुख्यमंत्री समेत डीजीपी, गृह मंत्री और तमाम आला अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे। लगभग तीन घंटे से ज्यादा ये बैठक प्रस्तावित है। इसमें वो तमाम छोटे से बड़े अहम मुद्दों पर भी वो चर्चा करेंगे। बिल्कुल इन चीज़ों को एक दूसरे से जोड़ के देखा जा, जा सकता है, लेकिन उसके साथ साथ मैं एक बात बताना चाहूँगा आपको कि आज दंडकारण्य दंडकारण्य बंद का भी आह्वान नक्सलियों ने किया है, उसके नज़र सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। साथ ही मैं बताना चाह रहा था कि नारायण स्वामी जो उनके साथ में जो कांग्रेस का प्रतिनिधिमंडल राजभवन में जाकर के राज्यपाल से मिला था, उसके बाद केंद्रीय गृह मंत्री का दौरा है, तो वो फर्जी मुठभेड़ का जो मामला है सिंगावरम में 8 जनवरी को जो हुआ था, वो वो मुद्दे भी आज अहम होंगे और उस पर भी आज निश्चित तौर पर केंद्रीय गृह मंत्री के साथ में जो चर्चा होगी वो अहम तरीके से उठाई जाएगी। निश्चित तौर पर उनकी बैठक इसलिए अहम होगी क्योंकि पिछले तीन साल पहले जब सलवा जुड़ूम अभियान चला था आदिवासियों की ओर से, तो डॉक्टर रमन सिंह ने ये पहल की थी और उन्होंने इसको उन आदिवासियों को संरक्षण देने की बात कही थी और इसलिए उनके उनकी अस्मिता से भी जुड़ा रहा है। उन, उन्होंने इसे एक अहम विषय के रूप में लिया था और सलवा जुड़ूम जब अभियान शुरू हुआ उसके बाद नक्सलवादी गतिविधियां तेज हो गईं, तो कई बार उनकी ओर उंगलियां उठाई गई कि उन्होंने इसे संरक्षण दिया और आखिरकार जनता को भुगतना पड़ रहा है। तो आज की बैठक में जब गृह मंत्री से चर्चा करेंगे तो कहीं अधिक अहम समझा जा सकता है कि कितना वो आ, समझा पाएंगे केंद्रीय गृह मंत्री को कि ये ये जो सलवा जुड़ूम अभियान है ये जनता का अभियान है और नक्सलियों के खिलाफ अभियान है।